अस्सलाम वालेकुम जी, we are back to another vlogs। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग होने वाला बहुत ही मज़े का। तो चलें जी, हमारी तो हो गई थी मॉर्निंग और मॉर्निंग में जी रूहान के पापा ने मुझे ला दिया था नान कटलेट्स, क्योंकि मैंने सुबह उठते ही मशीन लगा ली थी। पूरा एक महीना मैंने मशीन नहीं लगाई, कपड़े वॉश नहीं किए। इतने को कपड़े इकट्ठे हो गए थे ना, सर्दी से डरती हुई मशीन नहीं लगाई। और फिर उतनी ही सर्दी में इतने ही सारे मुझे कपड़े वॉश करने पड़े। और अल्लाह, मैं तो थक गई थी कपड़े वॉश कर कर के कर कर के पूरे महीने के कपड़े इकट्ठे हुए थे। उसके बाद जी फिर मैंने सारा ऊपर से पोर्शन वॉश किया। फिर मैंने जी बनाए दाल चावल। और जी देखें दाल बहुत ही मज़ेदार बनी थी। मैंने तड़का लगाया लहसुन का, साथ जी राइस भी रखे हुए थे बॉयल होने के लिए। मैं कहा था बस जल्दी से कुछ ऐसा पका लूँ जो जल्दी जल्दी बस पक जाए, <clears throat> ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े, रोटियां ना बनानी पड़े। इसलिए फिर मैंने बस जी राइस बना ली और साथ दाल पका ली। और इसके बाद जी हमने फिर इसको तड़का लगाया। तड़का लगाने के बाद ऐड किया जी धनिया। और मैंने चने और मसूर की दाल कहते हैं जो रेड वाली होती है, मैंने ये दो दालें बनाई थी, बहुत बहुत मज़ेदार बनी थी। और ये देखें जी लास्ट लुक। इसके अलावा मैंने राइस दम पे रख दिए। फिर जी मैं गई रूम में, तो मेरे हाथ बहुत ज़्यादा रो रही थी, पता नहीं उसके माउथ में पेन थी, बहुत बहुत ज़्यादा रो रही थी। कहती मामा मोबाइल लेके आओ। मैंने कहा ओके मैं लेके आती हूँ। फिर जी मैंने मिरहा को दिया मोबाइल, मोबाइल का मैंने किया लॉक ओपन, तो मैंने पकड़ा दिया जी ये मोबाइल मिरहा को। तो उसने लगा ली पोएम। और आज तो ये ठीक तरीके से सोई भी नहीं। फिर मैंने इसको जूस दिया, लेस दी, मैंने कहा खा लो कुछ। और यहाँ जी रूहान अपनी फूफो जान के पास बैठा हुआ था, आ, माही फूफो के पास, और अपने कज़न्स के साथ खेल रहा था, बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहा था। आ, और ये जी कह रहे थे हेलो गाइस। तो इसके बाद जी नीचे बने थे मटर पुलाव, अम्मी ने बनाए थे बहुत ही मज़ेदार से। साथ जी आज बन रही थी खीर भी, गाजर की खीर। और मैं और आप ही बैठे हुए यहाँ पे जी देखें गाजरे कर रहे थे कद्दूकश, क्योंकि दो किलो गाजरे थे। हमने कहा बस जल्दी से हो जाए, क्योंकि दूध रख दिया था बॉयल करना। आज हमने माशाल्लाह जी गजरेला गाजर का गाजर की खीर बनाई थी, सॉरी, तो बहुत बहुत मज़ेदार सी। और इसकी रेसिपी भी मैं अपलोड करूँगी जी। साथ रूहान के बाबा भी राइस खा रहे थे यहाँ पे, और आलू पालक का सालन भी बना हुआ था, और मटरों वाले राइस भी थे, खीर भी बन रही थी। और बहुत हमने आज इंजॉय किया, मिल के बैठे सब। हम तो हमारे डेरे होते हैं किचन में ही जब हम नीचे होते हैं, क्योंकि सब चल रहा होता है तो बस बाहर सर्दी होती है, किचन हमारा ज़रा गर्म होता है, तो बस हम बैठ जाते हैं यहाँ पे। जी उसामा बेचारा है सर्दी में, वो फल्ला काम से इतनी कुछ सर्दी थी ना आज।
फिर जी यहाँ पे उसामा बना रहा था खीर। <laughs> ओहो, ये देखे जा, उसामा बस चम्मच हिला रहा था। यहाँ पे फिर हमारे आए हुए थे जी कुछ गेस्ट और हमारे खीर भी देखे माशाल्लाह माशाल्लाह रेडी हो चुकी थी। सबके लिए हमने निकाल कर रख ली हुई थी। और यहाँ रूहान बहुत रो रहा था, उसको फिर रूहान के बाबा ने लेके दी चीज़। यहाँ कपड़े उसने सारे वेट कर लिए थे दोबारा से, मैंने अभी सुबह उसे पहना है, फिर से उसके कपड़े मैंने चेंज किए। और ये पता नहीं क्या रूहान स्लाइम लेके आया था, पर पकड़ के इसके साथ खेलने का मुझे मज़ा आ रहा था। तो बस पकड़ लिया, मुझे बहुत प्यारी लग रही थी क्योंकि इसमें ग्लिटर था, पिंक कलर था, बहुत ही खूबसूरत सा। फिर जी मैंने कुछ खाया नहीं, फिर मैंने दाल चावल खाए साथ अचार। और रूहान मेरा रूहान अब बहुत ज़्यादा थक गया था खेल खेल के, सुबह से उठा था तो बस खेलने में ही लगा हुआ था, इसको कुछ पता नहीं था खाने का पीने का कुछ भी करने का। यहाँ कहता मेरी बेटी मेरी टांगे दबाओ, मिरहा से कह रहा था मेरी टांगे दबाओ। मिरहा ने फिर इसकी लेग्स दबाई। उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही थी, फिर मैंने अपने लिए, रूहान के बाबा के लिए और उसामा के लिए बनाई कॉफ़ी। और कॉफ़ी की रेसिपी भी मैं अपलोड करूँगी क्योंकि कॉफ़ी जिस तरीके से मैंने बनाई थी आप भी बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनेगी। रूहान मेरे लिए लेके आया था डेयरी मिल्क और कहता था मामा जान सरप्राइज़। मैंने कहा अच्छा ठीक है दे दो। तो वही बस काम रूहान का। रूहान देने के बाद फिर से आ, कहता है मामा चॉकलेट लाओ दो। <laughs> सॉरी पकड़ ली मैंने फिर से इससे खींच, मैं कहा इधर ही खाओ। फिर जी मैं कॉफ़ी बना के लाई मैंने और रूहान के पापा ने बेड पे बैठ के भी ब्लैंकेट लेके, क्योंकि सर्दी टू मच सर्दी थी। आ, बस आ, मैं कहा चले आए इधर कॉफ़ी करें, आप भी अपनी कॉफ़ी चेक करवाएं दिखाएं। तो कॉफ़ी इधर की है, तो मैं कहा क्या खाली कप है, लोग कहेंगे खाली कप पकड़ा हुआ, कहते नहीं ये देखो है अंदर। <laughs> अच्छा जी, इसके बाद फिर मैंने रूहान को भी राइस खिलाए क्योंकि रूहान ने सुबह से कुछ भी नहीं था खाया, बस चीज़ों पे ज़ोर दिया हुआ था। इधर जी मैंने रूहान को राइस भी दिया और मैंने इसको पानी वार्म करके दिया था। मैंने ठंडे वाला पानी नहीं दिया क्योंकि बाहर पड़ा हुआ भी ठंडा होता है, फ़िल्टर का पानी पीते हैं लेकिन ठंडा होता है। फिर मैंने इसको गर्म पानी करके दिया और पानी गर्म फिर शुक्र है इसने पी लिया, ये नहीं कहा गर्म है मम्मा मैंने नहीं पीना। तो यहाँ पे मिरहा भी बस पोएम देख रही थी, बच्चे पोएम्स पे लगे हुए हैं। उसके बाद जी पाँव तो ख़राब होते जा रहे हैं दिन ब दिन। फिर से जी मैंने लगा ली है जी क्रीम इस पर और खैर सॉक्स पहन ली है। इसके अलावा आज का हमारा व्लॉग था यहाँ तक, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।